अस्सलाम वालेकुम मैं तजमुल सर। इस वीडियो में हम टेस्ट ऑफ divisibility को कंटिन्यू करेंगे। चलिए अब हम आएँगे डिजिट थ्री पे। वो कौन से नंबर्स हैं जिनको हम थ्री से एग्जैक्टली डिवाइड कर सकते हैं? A number is divisible by three if the sum of its digits is divisible by three. इसका मतलब क्या है? अगर हमारे पास कोई नंबर है और हम उस नंबर के डिजिट्स को आपस में ऐड करेंगे, सम करेंगे, जो हमारे पास रिज़ल्ट आएगा, अगर उस रिज़ल्ट को थ्री से डिवाइड होगा then definitely जो नंबर है ना हमारे पास, उस नंबर को भी थ्री से डिवाइड होगा ही होगा, ठीक है। मैं आपको ये आसानी से समझाऊँगा विद एग्जाम्पल्स। हमारे पास 2409 की एग्जाम्पल है। ये हमारे पास एक नंबर है, इसमें कितने डिजिट्स हैं? एक, दो, तीन और चार। चलिए कीजिए इनको sum. Two plus four plus zero plus nine. Two plus four आएगा सिक्स, सिक्स प्लस ज़ीरो आएगा सिक्स ही, प्लस नाइन, ये कितना आ रहा है? फिफ्टीन। रिजल्ट क्या मिला हमें? फिफ्टीन। अब आप देखिए क्या फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड होता है? हाँ होता है। Three ones are three fives are fifteen. इसका मतलब ये है कि थ्री इस नंबर को भी डिवाइड कर सकता है। अब मैं यहाँ पे आपको दूसरे एग्जाम्पल से और समझाऊंगा। Six thousand seven hundred eight, क्या इस नंबर को थ्री से हम डिवाइड कर सकते हैं? चलिए देखते हैं। Six plus seven plus zero plus eight, six plus seven आएगा थर्टीन, थर्टीन प्लस ज़ीरो आएगा थर्टीन ही और प्लस एट, ये आपका आ रहा है ट्वेंटी वन। क्या ट्वेंटी वन को हम थ्री से डिवाइड कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। Three ones are three sevens are. इसका मतलब ये है कि थ्री इस नंबर को भी डिवाइड कर सकता है। अब हम आएंगे डिजिट फोर पे। A number is divisible by four if the number if the number formed by the two rightmost digits ones and tens is a multiple of four और divisible by four. इसका मतलब क्या है? ये कह रहा है कि एक नंबर को हम फोर से डिवाइड कर सकते हैं अगर उस नंबर के जो आखिरी दो डिजिट्स होंगे ना, अगर वो एक ऐसा नंबर बनाएंगे जिस जिसको हम फोर से डिवाइड कर सकते हैं, then उस नंबर को भी हम फोर से डिवाइड कर सकते हैं। चलिए एग्जाम्पल से मैं आपको ये अच्छे से समझाऊंगा। हमारे पास जो एग्जाम्पल है वो है एट टू वन टू। चलिए देखते हैं इसके जो आखिरी दो डिजिट्स आ रहे हैं, that is units place and tens place, ये क्या है? वन और टू। लेकिन ये कौन सा नंबर बना रहा है हमें? ट्वेल्व। क्या ट्वेल्व को फोर से डिवाइड हो सकता है? हाँ होता है। Four ones are four threes are. इसका मतलब ये है कि फोर इस नंबर को डिवाइड करता है, ठीक है। दूसरी एग्जाम्पल जो है वो है एट सेवन वन सिक्स।
इस एट सेवन वन सिक्स के आखिरी दो डिजिट्स क्या हैं? वन और सिक्स, दैट इज़ सिक्सटीन. क्या सिक्सटीन को फोर से डिवाइड होता है? हाँ होता है। फोर फोर्स आर सिक्सटीन. इसका मतलब ये है कि फोर इस नंबर को भी डिवाइड करेगा डेफिनेटली। ये आपके हुए थ्री और फोर के रूल्स। नेक्स्ट वीडियो में हम फाइव सिक्स के रूल्स भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह।